हर हर महादेव दोस्तों आज मैं माता पार्वती और भगवान शिफ की एक अनोखी कहानी बताने जा रही हूं एक पर माता पारवती ने भगवान शिर्ष से कहा कि प्रभू मैंने प्रिठवी पर देखा है कि जो व्यक्ति पहले से ही अपने प्रबंध में दुखी है आप उसे और जादा दुख प्रदान करते हैं और जो सुख में हैं आप उसे दुख नहीं देते हैं भगवान ने इस बात को समझाने के लिए माता पारवती को धर्ती पर चलने के लिए कहा और दोनों ने इनसानी रूप में पती पत्नी का रूप लिया और एक काव के पास तेरा जमाया शाम के समय भगवान ने माता पार्वती से कहा कि हम मनुश्य रूप में यहां आये हैं इसने यहां की नियमों का पालन करते हुए हमें यहां भोजन करना होगा इसलिए मैं भोजन की सामिग्री की विवस्ता करता हूँ तब तक तुम भोजन बनाने की तयारी कर लो भगवान के जाते ही माता पार्वती रसोई में चूले को बनाने के लिए बाहर से इटे लेने गई और गाव में कुछ जरजर हो चुके मकानों से इटे लाकर चूला तैयार कर दिया चूला तैयार होते ही भगवान वहां पर बिना कुछ लाए ही प्रकट हो गए माता पार्वती ने उन से कहा आप तो कुछ लेकर नहीं आए बोजन कैसे बन रहीगा भगवान बोले पार्वती अब तुम्हें इसकी जरुरत नहीं पड़ेगी भगवान ने माता पार्वती से पुछा कि तुम चूला बनाने के लिए इन इटों को कहां से लेकर आई हो तो माता पार्वती ने कहा प्रभू इस गाव में बहुत से ऐसे घर भी है जिनका रख रखाव सही डंग से नहीं हो रहा है उनकी जरजर हो चुकी दिवारों में से ही इटे निकाल कर ले आई भगवान ने फिर कहा जो घर पहले से खराब थे तुमने उनने और खराब कर दिया तुम इटे उन सही घरों की दिवारों से भी तो ला सकती थी माता पार्वती बोली प्रभू उन घरों में रहने वाले लोगों ने उनका रख रखाव बहुती सही तरीके से किया है और वो घर सुन्दर भी लग रहे हैं ऐसे में उनकी सुन्दरता को बेकारना उचित नहीं होता भगवान बोले पार्वती यही तुम्हारे द्वारा पूछे हुए प्रश्न का उत्तर है जिन लोगों ने अपने घर का रख रखाव अच्छी तरीके से किया है यानि कि सही कर्मों से अपने जीवन को सुन्दर बना रखा है उन लोगों को दुख कैसे हो सकता है मनुष्य के जीवन में जो भी सुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा सुखी है जो भी दुखी है वो अपने कर्मों के द्वारा दुखी है इसलिए हर एक मनुष्य को अपने जीवन में ऐसे ही कर्म करने चाहिए जिससे इतनी मजबूत वक खुपसूरत इमारत खड़ी हो तो दोस्तो अच्छे कर्म करते रहें और जीवन में हमेशा सही रास्ते का चैन करें इसी तरह के के और वीडियो के लिए हमारे चैनल चमतकारी टोटके को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेर करें हर हर महादेव दोस्तो